प्यासा कौवा एक दिन की बात है गर्मी का सक्त दिन था एक प्यासा कौवा जो पानी की तलाज में इधर उधर घूम रहा था लेकिन उसे पानी कहीं नहीं दिख रहा था वा उड़ता चला जा रहा था उड़ते उड़ते उसकी प्यास बढ़ती ही जा रही थी गर्मी और प्यास के कारण उसकी हालक खराब होती जा रही थी उड़ते उड़ते उससे एक कौवा दिखा वा कौवे पर जा बैठा वह कुवा देख बहुत खुश हुआ पर उसकी खुशी कुछ समय तक थी पानी कुवे में नहीं था वह सुखा हुआ था पानी ना मिलने के कारण कौवा अपने आप में ही बढ़बढा रहा था फिर वह उड़ गया उड़ते उड़ते वह और भी सुष्थ होता जा रहा था कुछ देर बाद उसे एक घड़ा दिखाई दिया वह वोरन घड़े के पास जा पहुचा घड़े में पानी बहुत नीचे था पानी को देखते देखते कौवे को एक तरकीब सुझे घड़े के पास कंकड़ों को एक करगे पानी में डाल दे तो वह पानी उपर आ जाएगा और वह असानी से पी सकेगा उसने एक एक कंकड़ों को घड़े में डालना शुरू कर दिया और पानी उपर आ गया कौवे ने पूरी तरह पानी पी कर अपनी प्यास बुजाई इससे हमें यह सिख मिलती है कि कोशिश करने से काम्याबी जरूर मिलती है और वह खुशी से उड़ गया